और यहाँ पे वो नेड़ वाला बंदा यार रोने बैड़ गया होगा मैं मजाग भी नहीं कर रहा मत तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत ये आपका एक बिरा न्यूप गलत चीन से भरे पड़े भबजी दो मुपाइल गिंप्लियो वीडियो में और यार इसमें तुम्हारा भाई नेड़ को चकमा दे देता है मतलब नेड और मेरे गलत पंगे हैं गलत रिष्टे हैं सालू सालू से ठीक है मेरे नेड फटते नहीं मेरे पे नेड आते सारे फटते हैं लेकिन यार इस बार कुछ अलग और खतरनाक होता है मतलब यार मज़ा टैप आ जाएगा देखके खेर वो थोड़ा आगे जाके होगा हना मतलब यहाँ पर फिलार जोर जा रखें और नेड का तो पता नहीं यार बैक तक नहीं है यहाँ पर मेरे पास लेकिन यार जो भी है उसी को उठाके मैं आगे रस कर रहा हूँ एकाद बॉट मैं पेली चुका हूँ अब बंदे पिलने की बारी आ चुकी है अब ये भाई हमारे बिल्कुल मुह के सामने सूटगन लेकि आ जाते हैं खेर मैं साइड में जाता हूँ बिल्कुल उजी चिपकाता हूँ अब बाकी बंदों की बारी अब यहां पे ये हर एक बंदे यार सूटगन लेके आ रहे हैं कोई S-BAR अके लेके गुसरा है कोई वो डबल बैरल खेर जो भी हो इनका बस एक ही बंदा बाकी होता है जिसके फुटी स्टैप आगे से आ रहे हैं मुझे अब पहले मैं लोगों पे गुस्सा हुआ करता था यार कि कोई जोर्ज क्यों नहीं आ रहा है हना जोर्ज उन्हों वो खाली बढ़ा रहता था अभी पता चला है मुझे जहां तक पता चला है यार लूट कम हो गई है मतलब पहले ऐसा हुता था यार एक कंठेनर में उत्रो पूरे परिवार के लिए गने होती थी ठीक है अब यहां पे पूरा जोर्ज भी लूटोगे ना फिर भी नंगे रह जाओगे जैसे इन बंदों कोई देख लो मतलब सोडगन सूटगन लेके आ रहे थे खैर जोबियों यहां पे सबको पेल दिया जोर्ज खाली हो चुका है और मुझे नहीं पता क्यों PUBG वाले गेम खराब करने पे लगे पड़े हैं क्या जोरती लूट कम करने की यार बंदे आते ही नहीं है अब अब देखो मुझे 100% नहीं पता लूट कम हुई है कि नहीं लेकिन मैंने बहुत सारे मैचेस खेल चुके हैं लेकिन यार लूट बिल्कुल वी नी मिलती और बंदे तो पूछो ही मत तो मुझे लगता है यह हुआ यार लूट कम हो गई तो कौन आएगा नियत था ठिलने के लिए खेर जो भी ओ जोर्ज खाली हो चुका होते हैं न एक इसो कोड़ आई होती है उन सब की पेटी बना देते हैं और जारे होते हैं रूचो की पाड़ी की तरफ इस बार मैं बोलता है यार बग्गी है तो पाड़ी पे नहीं जाएंगे नीचे ही चलते सीधा और आगे गूलियां भी चल ली होती है तो करना क्या था मैं भी नीचे पे ले लेता हूँ और बंदे देख लेते हैं मैं अब यहां पे मुझे ऐसा लग रहा था यार ये बंदा सिर्फ और सिर्फ हमारी लिए रुका था हना बिल्कुल जहां पे मैं गाड़ी लेने जा रहा हूँ वहीं पे भाई सामने खड़े होते हैं और मेरे ख्याल से सप्रेस UMP चलाते हैं और तुम्हारे भाई पे सिर्फ लेवल एक का हेलमेट है हना एक गूली लगते है यार हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है अच्छा हुआ सिर्फ एक सस्ती गन UMP थी सोचो यहां पे बैरल बुरा लेके हैं मूती यार क्या ही आलो होता मेरा खेर जो भी हो यहां पे मैं इस भाई को भी लूट लेता हूँ और आगे दबा के गूलिया चली है हाना मतलब यार जोर्ज कोई नी आया लेकिन रोजोक बंदे भर भर क्या रखें तो करना क्या था मैं अपनी M4 निकालता हूँ और वहां पे देखने लगता हूँ जहां पे गूलिया चली होती है अब यहां पे मैं शायद एक बंदे की किल चोरी करता हूँ उसके बाद एक बंदा नोग भी हो जाते तो मैं बोलता हूँ भाईया जल्दी से रस कर दो हना गाड़ी मैं बैठता हूँ धैड़ पैड निकलनी की तैयारी अब देखो यहां पे मैंने बग्गी क्यों उठाई क्योंकि मेरे दिमाग में इस टाइम यह थैयार की बग्गी छूटी है अराम से निकालूँगा लेकिन आराम का पता नि भाईया ठोक ठाक के निकाली और गड़बर हो जाती क्यार जो भी हो यहां तक मैं पहुंच जाता हूँ आगे बंदा नोक करके रखा है और जहां तक मुझे पता यहां पे दो सकॉट की पहले सई फाइट भीड़री थी तो मैं भी आजातों किल चूरी करने और यहां पे आके मोहौल सांग टैप हो जाता है तो जहां तक मुझे लग रहा है एक सुकॉट ठिल चुकी है और जो भी बचे कुछे बंदे यार उनी से काम चलाना पड़ेगा हमें अब यहां पे एक बंदा अंदर नोक हो चुका है लेकिन हमें कंदू भी नहीं पता कि यार बंदे कितने हैं यहां पे असल में और यहां पे मुझे एक फ्री की किल भी मिल जाती है ठीक है नजाने किसने उसे नोक किया था लेकिन यार पेटी मेंने बनाई और एक बोट भी है नीचे और ये बोट लोग भी तब ही आएंगे यार जब दिक्कते चल लिएंगी हाना यहां घर के उपर तीन-तीन बंदे बैठे पड़े हैं और बोट नीचे से बैरल पठका रहा है और इसी के साथ ये आकरी सोकॉड भी ठिल जाती है हाना भले मैं यार सबको नहीं पेल पाया सारी स्कॉड को लेकिन किल मैंने लगबग एक ही बात कर ली UMP वाले बंदे को पेला उस गर्राच के बगल में उसके बाद बोट की किल चुराई, बंदों की किल चुराई ठीक यार अपना हो चुका है अपना काम यहाँ पे, कम से कम 14 किल तो ही, मतलब यार जोर्ज उतर के तो सिर्फ दिली डूटता है आज कल खैर इससे पहले कि मैं आगे जाऊं और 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 भी जादा गलत सीन हो हम धैड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सुपांसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बैट जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स, क्रिकेट, फुटबाल, वालीवाल, बास्केट बाल पे बैट लगा सकते हो और अपनी प्रेडिक्शन स्किल्स के तुरू पैसे अन कर सकते हो साथी साथ इसमें आपको 100% बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो की कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा और इसमें गेम्स भी होते, कई सारे मिनी गेम्स भी होते तो हाँ यार आप वो खेल के भी पैसे अन कर सकते हो तो हाँ भाई लोग यार अगर आपको इस चीज का सोक है तो आप इसे जरू ट्राय करो, ट्राय करके देखो यार क्या पता मज़ा टैप आजा है इसके लिंक कमेट सेक्शोर में होगी, बिल्कुल टोप में और उसके बाद मैं डिरॉप के पास जा रहा हूँ हाना क्यूंकि यार ढंकी गने चाहिए, महेंगी गने चलानी है मुझे भी और बाकी बंदों को भी चाहिए होती है और यहां आते आते मैं पूरी जान से गाड़ी बगाता हूँ हाना यह सोचके कि यार सबसे पहले जाऊँगा, डिरॉप की गन उठाऊँगा और सबकी पेटी बनाऊँगा लेकिन यहां पे कोई और ही सीन चला है बंदे पहले से ही पहुँच रखे, मेरे ख्याल से यह लोग यहीं पे उतरे होंगे और हम पे गूलिया चला रहें दबाके लेकिन तुमारा भाई धीट है तो मैं बोलता हूँ डिरॉप गया भाड़ में पहले इनकी पेटिया बनाऊ तो देखो मैं पीचे पे गाड़ी लाता हूँ और जो मैं कर रहा हूँ न इसे मुर्खता कहते हैं क्योंकि कोई भी कहीं पे भी लेटा हूँ सकता है लेकिन धीट हूँ तो यार करना ही पड़ेगा और यहां पे थोड़ी सी धिकता करने के बाद मुझे हो साता है ठीक है मैं अपने अप से पुछता हूँ कि यार क्या नसे ही ये ऐसे कौन गाड़ी रोकता है उपन में हाना दिमाग में ये चलना है कि यार नहीं कवर में जाना चाहिए लेकिन यार धीट हूँ तो नेट डूट करने की कुशिस कर रहा हूँ जिस से कद्धू कुछ नियूखरने वाला लेकिन मैं फिर भी करता हूँ अब ये गाड़ी साइड में भकते देख यार मुझे हुसा जाता है क्योंकि यहां पे ओपन में सब हमारी पेटी बनाएंगे तो हम गाड़ी लेके भगते हैं पहले और यहां आते आते जैसे तैसे एक बंदे को पेलता हूँ मतलब डेमेज देख रहो यार बंदों ने चलती गाड़ी में अच्छे से लपेट लिया अब देखो अगर यह थोड़ी बहंगी वाली जीप होती तो इतना डेमेज नहीं होता लेकिन यह है खुली जीप बिल्कुल हवा भी आएगी गोली भी आएगी पेटी भी बनेगी इस जीप में तो जल्दी से यहाँ पे रुकता हूँ दूसरे बंदे को बहुत डेमेज दिया था लेकिन यार नौक नहीं कर सका लेकिन वो बंदा रिवाइव देने भगेगा तो यार पकड़ने की कुशिस करेंगे और मैं तो कदू भी नहीं पकड़ पाता किसी को लेकिन यार हमारे भाई को पीछे से कोई पकड़ लेता है हरा नौक नूक करके छोड़ दिया बिल्कुल पीछे भी बंदे हैं और यह जहां तक मुझे लगता है दूसरी सो कोड़ के बंदे हैं और यहां पर रिवाइज देने से पहले मैं समोक में अजस कर देता हूँ हना बंदा फुल चोड़ में गाड़ी ला रहा है वो भाई कोई इज़त ही नहीं है यार हम यहां बैठे पड़े हैं नहीं भाई बंदा गाड़ी गुमाए जा रहा है मैंने बोले यार ऐसे काम नहीं चलेगा भाई समोक में गुशते हैं लेकिन किसमत काम कर जाती है तुक्के लग जाते हैं और समोक में जस हो जाता है और यार जहां तक मुझे लग रहा है वो लोग अब भगनी की कोशिस में पूरे और यहां पे देखो समोक वगेरा बनाये जा रहा है अब मैं क्या कर सकता था उनकी गाड़ी फोड़ सकता था लेकिन यार देखो गाड़ी किसी की भी गाड़ी फोड़ना है यार बहुत दुक होता है मुझे खास कर तब अपनी गाड़ी फूटती है तो मैं बोलता हूँ यार कोई दिक्कत नहीं है एक बार समूक मैं ज़स किया दुबारा भी कर लेंगे लिकिन मैं बहुत बहुत गलत होता हूँ मतलब तुक्के हर बार नहीं लगते और मेरा समूक मैं ज़स करने का सपना चूर चूर हो जाता है हरा पहली वार हो गया था मुझे लगा ठीक यार ये लोग बैठेंगे मैं बैठते ही पेटी बना दूँगा गाड़ी में लेकिन यार जब तक मैं गोली चलाना शुरू भी करता हूँ वो लोग गायब हो चुके होते हैं खैर उत्रे में ही ये पीचे से दूसरी टीम के बन्दे गाड़ी लेके आते हैं और इनकी यहीं पेटी बन जाती है और हाँ भाई लोग तुम्हारा भाई डेली रिहो टीवी में सट्रीम वगेरा करता है और वहाँ पे डेली गलत सीन होते हैं और देखो अभी आने वाले साथ दिन के अंदर पोको का गिववे खतम होने वाला है तो हाँ यार आप पे अभी भी मौका है पोको जीतने का तो वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना और अगर आपको खुद को सौक है सट्रीम करने का तो आप रिहो टीवी पे कर सकते हो रिहो स्टूडियो की मदद से और आपको पैसे भी अन करने का मौका मिल जाएगा वाँ पे और जानकारी के लिए आप रिहो टीवी के हेल्प एन सपोर्ट में जा सकते हो और आपको रिपलाई जरूर मिलेगा तो हाँ यार फॉलो करना मत भूलना आओ यार डेली गलत सीन करेंगे और पोको जीतने का भी मौका है खैर उसे के साथ मैं मिल्टी रेरी के तरफ आगया हूँ क्योंकि जोनी धरी बन रहा है और ये बेचारा बंदा वहां पे किसी की पेटी लूट रहा था हरा मतलब भाई मस्त लूट रहे होंगे कि भाईया ये सकोप नहीं मैं ये वला उठाऊंगा उत्रे में पीछे आता हूँ लेटा हूँ और बिल्कुल सस्ता सप्रे दे के सीधा पेटी बना देता हूँ अब देखो वहां पे फाइड चलिए गूलिया दबा के चलिए तो हम ना जाए ऐसा कैसे हो सकता है तो मैं भी आता हूँ गाड़ी लेके ठोक देता हूं यहां पे और यार तयार हो जाओ क्यूंकि यहां पे न तुम्हारा भाई पहली बार नेड के साथ गलत सीन करता है लेकिन इस बार नहीं यार देखो मजेलो इस चीज़ के और यहां पे वो नेड़ वाला बंदा यार रोने बैड़ गया होगा मैं मजाग भी नहीं कर रहा मतलब भाई बिल्कुल खुस होगा कि यार देखो दर्वाजा खुला पड़ा है मैंने नेड़ खीच दिया है मैं बहुत महेंगे नेड़ करता हूं आज तो फाड़ के ही है मेरे और मैं दर्वाजा बंद कर देता हूं और देखो यह जो हरकत मैंने नेड़ के साथ किये ना नेड़ माफ नहीं करने वाला मुझे अपसे मुझे नहीं लगता मेरा एक भी नेड़ फेटेगा एक भी तो यहां पे मैं एका नेड़ करता हूं और मजा ले जो एक भट जाए मतलब जब मैंने ये बत्तमी जी नेड़ के साथ की ना मतलब मुझे सामने दर्वाजा पटक दिया नेड़ के मैं समझ गया था अपसे मेरे नेड़ फटेंगी नहीं बिल्कुल भी क्यार यहां पे इन दोनों को देखो आगे दो साब बने बैठे हैं जान तक मुझे पता है क्योंकि एक बंदा नौक हुआ था और किल के नाम पे मुझे कद्दू कुछ नहीं मिला है तो मैं इधर उदर भटकता हूं दोनों की पेटी बनानी की कोशिश में लेकिन यार नही होते वे भी कि सामने बंदे वो डेटता होती है तो देखो आगर आपके सामने दर्वाजे नहीं है तो वो डेटता मत करना क्योंकि कई बार नेट भट जाते हैं अब उनका एक बंदा मैं दुबारा नौक कर चुका हूं और रिवाई वो कद्धू भी नहीं हुआ है तो मैं बोलता हूं इस बार तो रस करके ही माने गया हम तो मैं गाड़ी निकालता हूं जाता हूं दूसरे बंदे की पेटी बनाने के लिए इतने में ही कोई और रह जाता है यहां पे सब्सक्राइब इस गाड़ी में आने का क्योंकि यार वो बंदा साब बन के बैठा था जहां पे भी बैठा था और अब जोन जाना है तो भाई गाड़ी पे जरूर आएंगे बिल्कुल आएंगे और जो मुझे लगी रा था वही हो जाता है यहां पे मतलब यार डेड़ आईक्यू दिमाग कभी कभी काम कर जाता है खेर जो भी हो इस बंदे को मैं अंधा लूटता हूँ और देखो जब यहां पे लड़ाई चल ली थी तब मैंने एक चीज़ देखी थी वो यह है कि किसी एक बंदे पे AWM पड़ी है हना देखो जोन बहुत चोटा हो चुका है इस जोन पे अगर आप अंगे ले रहे हो लूट रहे हो बाहर तो दिक्कत हो सकती है कभी भी पेटी बन सकती है आपकी लेकिन तुमारा भाई क्या है डेट बिलकुल हना मतलब सारी लूट लूटूँगा मैं 6X भी लूटूँगा 8X भी लूटूँगा AWMB चाहिए मुझे तो यहां पे मैं क्या करता हूँ इस बंदे पे आगे वाली पेटी पे AWM पड़ी होत सब्सक्राइब अब बस बंदे ढूंड़ने साप का चकर मौत का टकर होगा अभी तो यहां पे मैं रुकाओ बिल्कुल फटके चार हो रखे क्योंकि कोई भी कहीं से भी मार सकता है लेकिन यार रुकना तो पढ़ेगा कहीं न कहीं और देखो हम यहां पे रुके हैं और आगे वाली पहाडी में फाइट दबा के चल लिए हना तो मैं बोलता हूँ यार ऐसे 21 किलो रखे हैं कैसे काम चलेगा 21 किल में तो मैं गाड़ी उठाता हूँ और निकल पढ़ता हूँ उन बंदों की पिटी बनाने हना इससे पहले व और ये बात मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था कि यार वो बंदा बचके निकल गया मेरे मूग के सामने से बंदा ओपन में भग रहा है इतना सस्ता सप्रे दिया मैंने कि यार बंदा ने ठीला मतलब मेरे ख्याल से 10 HP बाकी होगी बंदे की लेकिन यार जब किसमत में किल नहीं लिखी होती तो कद्दू भी नहीं मिलती किल हाना तो मैं सोसता है यार देखो AWM भी उठाई है AWM से फटके पहलता हूँ बहले किसी को ना पहल पाऊँ लेकिन यार गोली बर्बाद तो करनी पड़ेगी नहीं तो AWM गाली देगे यार उठाई है चलाना तो ख्यार आगे बंदे आपस मैं लड़ी रहें पर मैं जा नहीं सकता क्यूंकि कितने बंदे कहां साप बने हमें कद्दू भी नहीं पता और अखिर कर मुझे एक साप की मुंडी दिखती है तो मैं निकालता हूँ अपनी AWM को अब यहां पर यार मैं गुसे में आ जाता हूँ मुझे लगता है जिस बंदे को मैंने AWM का फटका पेला उसे पेल दिया किसी और ने हाना तो मैं धेड़-पेड़ गाड़ी लाता हूँ देखता हूँ कि यार सीन के चला है लेकिन बाद में पता चलता है नहीं यार मेरी खिल चोरी नहीं हुई है लेकिन जो जिंदा बंदे थे, वो लोग ठिल चुके है और एकी बंदा बाकी है और ये वाला नोक बंदा बहुत चालाख होता है मतलब यार ये रिवाइब होने के लिए कहीं पे भी नहीं चाता भाई यहीं बैठे होते हैं जिसके वज़़े से यार आखरी बंदा किदर है हमें पता नहीं चल पता लेकिन देरे देरे वो भी पता लगाएंगे और ये आवाद सुनके मैं बहुत डर जाता हूँ हरा मतलब यार अभी नेड को धूका दिया है नेड की मूँ के सामने से बच के आयो मैं दरवाजा पेला यार नेड अब आखिर में जाके बदला ले ले तो धुक बहुत होगा तो मैं क्या करता हूँ मैं पीछे की तरफ रहता हूँ और जिस हिसाब से समोग वगेरा हो रहा होता है यार बंदा आगे ही नीचे कहीं पे बैठा है और फुटी स्टैब भी आना चालू करते हैं तो करना क्या है यार हम लोग ठीपी पी ले रहें और वो बंदा पूरी जोस में पूरी जान लगा के उपर पेरस करता है तो एमफूर चलाने का टाइम आ चुका है अब ये वाला मैच जीत के मैं खुश बहुत होता हूँ लेकिन देखो आपको भी पता है मुझे भी पता है आगे वाले मैचेज में गलत सीन जरूर होंगे हाना मतलब यार नेड से पंगा लिया है हलवा नहीं चला है यहाँ पे नेड बदला जरूर लेगा लेकिन यार वो सीन करके ना मतलब मजा टैप आजाता है देखो वहाँ पे मैं हील कर रहा था शायद मुझे पता था अगर मैं भगने की कोशीज करऊ होँगा मैं कदू भी नहीं बचूँगा हाना और नेड यार नेड और अपना पहले इसे गलत सीने तो मैं भग भी जाऊंगा तो भी मैं ठील जाऊंगा तो मैं करता हूँ दरवाजा बंद, दरवाजे पर ठकराता है नेड, दरवाजे से थोड़ा पीछे जाकर गिरता है, दरवाजा फढ़ जाता है, लेकिन तुम्हारा भाई जिंदा रहता है, क्योंकि यार, अगर वहाँ पर नो को तरह मैं, तो मैं सही बता रहूं कहीं से भी नहीं बसते हैं हम इतने सारे बंदे लेटे पड़े थे खेर आज के वीडियो में इतना ही भाइलो गयार बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते एक एकस बैट को चैयाओ करना मत भूलना उसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टोप में औ और अगर आप यहाँ पर नए हो तो करो सबिस्क्राइब क्योंकि ऐसे गलत सीन ऐसे गलत पंग्ये तुम्हारा भाई लेता रहता है तो बस बैलो गयार आज की वीडियो में इतने ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए कल मिलते हैं बाई बाई हुआ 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 है हुआ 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 ह